हेलो दोस्तों, मैं विजय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel start to end information में। दोस्तों, आप लोगों को पता है कि जो वर्कर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर एम्प्लॉय है, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर जॉब करते हैं, उन वर्कर का जो वीडीए है यानी कि वेरिएबल डीए जो है साल में दो बार रिवाइज होता है, एक बार अक्टूबर में और एक बार अप्रैल में। तो लास्ट ईयर यानी कि अक्टूबर 2023 में जब रिवाइज हुआ था तो वीडीए लेट से जो अनस्किल्ड लेबर है या अनस्किल्ड वर्कर है उसका ए क्लास सिटी के अंदर 147 एक सौ सैंतालीस रुपए हुआ था और बी क्लास सिटी के अंदर एक सौ पैंतीस रुपए। तो जो सी क्लास सिटी के अंदर काम कर रहा है उनका एक सौ तैंतीस रुपए था, है ना। और ये जो है बेसिक में बढ़ा ऐड कर देते हैं बेसिकली, तो जो बेसिक हो जाता है वो 480 हो जाता है, है ना। तो जैसे एक सौ सैंतालीस रुपए जो है 333 जो है बेसिक है आपका पर डे का, ये ध्यान रखिएगा ये 333 रुपए पर डे का है। तो अनस्किल्ड का 333 प्लस एक सौ सैंतालीस तो 480 रुपए पर डे की सैलरी हो जाती है। अब ये था अक्टूबर 2023 में, इसी तरह से सभी लोगों का है। अब ये जो है रिवाइज हो गया है, तो 1 अप्रैल 2024 से जो है नया वीडीए आ चुका है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने यानी कि सीएलसी जो सेंट्रल लेबर कमिश्नर है वहां से ये ऑर्डर निकलता है और उन्होंने जो है 1 अप्रैल 2024 से इसको चेंज कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में हम यही देखेंगे कि किस सेक्टर में किस कैटेगरी के वर्कर को कितना अमाउंट इंक्रीज कराया गया है तो और किस क्लास सिटी के हिसाब से या एरिया ऑफ सिटी के हिसाब से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये ध्यान रखिएगा, ये ऑर्डर आया है 1 अप्रैल 2024, इस दिन से ये वैलिड है। और ये सबसे पहले एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर के अंदर जो भी वर्कर हैं, अब वो वर्कर यहां पर ध्यान से देखेंगे आप, चार कैटेगरी में है, अनस्किल्ड, सेमी स्किल्ड या फिर अनस्किल्ड सुपरवाइजर, then skilled और क्लैरिकल और हाईली स्किल्ड। तो चार कैटेगरी के वर्कर हो गए। इन सभी वर्कर के यहां पर ए, बी और सी, यानी कि A, A class city, B class और सी क्लास, यानी कि एरिया ऑफ सिटी भी बोल सकते हैं, एरिया आ, उस एरिया के हिसाब से जो है इनका डीए, डीए जो है ये हो गया एक सौ चौसठ रुपए, जो कि पहले कितना था, पहले था एक सौ सैंतालीस रुपए अनस्किल्ड के लिए, 159 सेमी स्किल्ड के लिए। अब ये जो है बढ़, बढ़ करके चेंज हो गया है। तो 1 अप्रैल 2024 से सभी का जो डीए है, वीडीए बेसिकली वेरिएबल डीए, वो इस तरह से आप देखेंगे। तो अब नया बेसिक जो हो गया, नया बेसिक, अब मैं अगर आपको ये बताऊं कि भाई जो लोग एग्रीकल्चर के अंदर जॉब कर रहे हैं उनका अनस्किल्ड में चार सौ सत्तानवे रुपए हो गया है पर डे का वेज, और सेमी स्किल्ड में ए, ये ए टाइप की सिटी के अंदर है, सेमी स्किल्ड के अंदर पांच सौ बयालीस रुपए, ठीक है जी। और स्किल्ड या क्लरिकल का फाइव एट्टी नाइन रुपीज, पांच सौ उनासी रुपए। हाईली स्किल्ड के लिए छह सौ बावन रुपए। और जो लोग बी क्लास सिटी में है तो अनस्किल्ड के लिए चार सौ चौवन रुपए और सेमी स्किल्ड के लिए चार सौ निन्यानवे और क्लरिकल या स्किल्ड के लिए पांच सौ बयालीस रुपए और हाईली स्किल्ड के लिए छह सौ सात रुपए। इसके बाद जो लोग सी क्लास सिटी के अंदर है, और सी क्लास सिटी में अगर बात करें तो अनस्किल्ड के लिए चार सौ उनचास, सेमी स्किल्ड के लिए चार सौ उनसठ, ठीक है, और स्किल्ड के लिए चार सौ अट्ठानवे, हाईली स्किल्ड के लिए पांच सौ बयालीस रुपए। इस तरह से जो है इन सभी वर्कर्स का जो है नया जो वेज हो गया पर डे का वो ये हो जाता है। ये वो लोग हैं जो एग्रीकल्चर में जॉब करते हैं, एग्रीकल्चर में एम्प्लॉयड, एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर है। अगर हम बात करें और दूसरे सेक्टर्स की, और दूसरे सेक्टर्स में बात करते हैं तो अगर मान लो हम बात करते हैं माइंस की, तो जितनी भी माइंस हैं जैसे gypsum mines, barite mines, bauxite mines, manganese mines, china clay mines, ठीक है। अब सारी माइंस के नाम तो मैं यहाँ नहीं बोलूंगा, सभी माइंस के नाम यहाँ पर लिखे हैं। अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जो इस वीडियो को देख रहा है, जो व्यूअर हमारा, अगर उसे उसका इस माइन में नाम नहीं है, वो किसी माइन में काम करता है और यहाँ पर नहीं है, तो वो उसको कंसीडर नहीं किया जाएगा, ठीक है। और अगर कोई डाउट है तो आप व्हाट्सएप जो है इसी वीडियो के इसी वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। चलो, तो ये है हमारा माइंस को लेकर के। माइंस में क्या है भाई, अब यहाँ जो वीडीए हुआ पर डे का वो यहाँ पर इंक्रीज हो जाता है। अनस्किल्ड के लिए एक सौ बहत्तर, सेमी स्किल्ड के लिए दो सौ चौदह रुपए और स्किल्ड के लिए दो सौ पचपन और हाईली स्किल्ड के लिए दो सौ छियानवे, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ये उन वर्कर के लिए जो ग्राउंड के ऊपर काम कर रहे हैं, ग्राउंड के ऊपर मतलब ग्राउंड पर काम कर रहे हैं। अब माइंस में तो बहुत सारे वर्कर जो है अंदर जाकर के काम करते हैं, ग्राउंड के अंदर, है ना, माइंस के अंदर जाएंगे, खदानों में जाते हैं, वहां पर जो है माइनिंग वर्क करते हैं। तो जो बिलो ग्राउंड होगा यानी कि उनका जो वीडीए है वो ज्यादा है, तो ये ध्यान रखिएगा। जैसे अनस्किल्ड के लिए दो सौ चौदह रुपए, सेमी स्किल्ड के लिए दो सौ पचपन, स्किल्ड के लिए दो सौ छियानवे और हाईली स्किल्ड के लिए तीन सौ तीस रुपए। अब ये जो सारा का सारा अमाउंट है, जो बेसिक जो बेसिक वेज है पर डे का, उसमें ये ऐड हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। स्किल्ड के लिए जैसे तीन सौ पचास रुपए उनका वेज है और एक सौ बहत्तर रुपये ऐड कर दिए तो पांच सौ बाईस हो जाता है। सेमी स्किल्ड के लिए छह सौ इक्यावन इसी तरह से, और स्किल्ड के लिए सात सौ अठहत्तर और जो हाईली स्किल्ड है उनके लिए नौ सौ छह रुपए पर डे का वेज हो जाता है, ठीक। और for worker below ground, ground के नीचे जो काम कर रहे हैं उनका अगर वेज देखें डेली, अनस्किल्ड में छह सौ इक्यावन रुपए, सेमी स्किल्ड में सात सौ अठहत्तर और जो है स्किल्ड में नौ सौ छह और हाईली स्किल्ड में एक हजार तेरह रुपए। ये थी बात उन लोगों की जो माइंस के अंदर काम कर रहे हैं।
अगर हम बात करें दूसरे सेक्टर्स की, दूसरे सेक्टर्स में कौन कौन से हैं, जैसे जो एम्प्लॉय एम्प्लॉयड है, यानी कि किसमें, कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस ऑफ रोड और रनवे और in building operations including laying down underground electric wireless, radio, tele, television, telephone, telegraph, overseas communications, cable and similar type of other underground cable work, electrical lines, water supply lines and sewage pipelines. यानी कि जो सीवेज पाइपलाइन केब, केबलिंग करते हैं, अंडरग्राउंड केबलिंग करते हैं, उस टाइप के जो काम है उसमें, उस टाइप के कामों में जो लोग एम्प्लॉयड है, जो वर्कर एम्प्लॉयड है, उनका भी वीडीए जो है इंक्रीज हो गया है। वो किस तरह से हुआ है इसको भी देखते हैं। अनस्किल्ड में अगर ए टाइप की सिटी है तो 255, सेमी स्किल्ड में दो सौ तिरासी, स्किल्ड में 311 और हाईली स्किल्ड में 335 रुपए। बी टाइप की सिटी है तो ए में जो अनस्किल्ड है 214, सेमी स्किल्ड में 240, स्किल्ड में दो सौ तिरासी और हाईली स्किल्ड में 311। और सी टाइप की जो सिटी है उसमें एक सौ बहत्तर अनस्किल्ड के लिए, दो सौ रुपए सेमी स्किल्ड के लिए, दो सौ चालीस रुपए स्किल्ड के लिए और दो सौ तिरासी रुपए हाईली स्किल्ड के लिए। तो ये जो है बेसिक में अगर ऐड करेंगे तो बेसिक जो है इनका पहले क्या था, बेसिक भी इनका पहले डिफरेंट था और वो ये डीए जो है उसमें ऐड हो जाएगा, है ना। जैसे उनका पे बेसिक जब अक्टूबर में जो इनका बेसिक था वो पांच सौ तेईस रुपए है पर डे का, इस पांच सौ तेईस रुपए में दो सौ पचपन ऐड कर देंगे तो ये आ जाता है सात सौ अठहत्तर रुपए। तो ए टाइप की सिटी में अनस्किल्ड का सात सौ अठहत्तर रुपए जो है पर डे का वेज रहता है। सेमी स्किल्ड के लिए आठ सौ बासठ, ये याद रखना है, इसमें ये वीडीए ऐड किया जा रहा है, ये जो वीडीए आपका नया वीडीए है इसमें ये ऐड कर रहे हैं। तो स्किल्ड के लिए नौ सौ अड़तालीस रुपए, हाईली स्किल्ड के लिए एक हजार अट्ठाईस रुपए। बी टाइप का जो एरिया है या बी टाइप सिटी बोल सकते हो तो उसके अंदर छह सौ इक्यावन रुपए, ये जो है वीडीए इस बार का है जो एक अप्रैल को आया उसमें ये ऐड किया तो ये आ गया छह सौ इक्यावन। सेमी स्किल्ड के लिए सात सौ चौंतीस, स्किल्ड के लिए आठ सौ बासठ और हाईली स्किल्ड के लिए नौ सौ अड़तालीस रुपए। ठीक है जी। सी टाइप में अगर देखें इन अनस्किल्ड के लिए पांच सौ बाईस रुपए, सेमी स्किल्ड के लिए छह सौ दस रुपए, स्किल्ड के लिए सात सौ चौंतीस और हाईली स्किल्ड के लिए आठ सौ बासठ रुपए। क्लियर है? तो ये जो हो गया ये उनके लिए हो गया जो अंडरग्राउंड केबलिंग करते हैं, सीवेज पाइप डालते हैं, मेंटेनेंस वर्क कर रहे हैं रोड का, ये उन लोगों के लिए हो गया है। अगर हम बात करें आगे और भी सेक्टर्स हैं, जैसे कि ये वो लोग हैं जो लोडिंग एंड अनलोडिंग का काम करते हैं, लोडिंग सामान ढोते हैं, जैसे कि कहां पर कहां कहां पर ये कर सकते हैं, जैसे गुड्स शेड जहां पर सामान रखे हुए हैं, गुड के शेड्स बनाए गए हैं सरकार ने, parcel offices of railway, railway के पार्सल ऑफिसेज है, है ना, गोडाउन है, वेयर हाउस है और अदर सिमिलर एम्प्लॉयमेंट है, डॉक एंड पोर्ट्स, यानी कि जो जहां पर शिपयार्ड्स होते हैं वहां पर डॉक एंड पोर्ट्स पर जो है सामान को लोड करते हैं, अनलोड करते हैं। Passengers and goods and cargo carried others out at airport, airport पर भी जो कार्गो जाते हैं उनके सामान को लोड करना, अनलोड करना, उन लोगों के लिए जो है उन लोगों का भी वीडीए रिवाइज हुआ है। बट यहाँ पर ये याद रखिएगा कि यहाँ पर unskilled, semi skilled, highly skilled जैसा कोई कोई क्लासिफिकेशन नहीं है। यहाँ पर सभी का जो है काम क्योंकि सेम है। अगर हम एरिया वाइज देखें यहाँ पर तो ए टाइप का जो एरिया है, ए टाइप सिटी बोल सकते हो, उसमें जो वीडीए इंक्रीज हुआ दो सौ पचपन रुपए, बी में दो सौ चौदह और सी में एक सौ बहत्तर रुपए का इंक्रीज हुआ है। तो अगर हम इनकी जो सैलरी को देखो, पर डे जो वेज आया है सात सौ अठहत्तर रुपए है ना, पांच सौ तेईस में हमने ये वीडीए ऐड कर दिया तो सात सौ अठहत्तर रुपए। बी टाइप सिटी में चार सौ सैंतीस रुपए जो बेसिक है उसके अंदर हमने दो सौ चौदह वीडीए ऐड किया तो हमें छह सौ इक्यावन रुपए पर डे का वेज मिलता है। सी टाइप की सिटी में पांच सौ बाईस रुपए। यहाँ पर unskilled, semi skilled, highly skilled और स्किल्ड जैसा, मतलब हाईली स्किल्ड या इस टाइप का जो क्लासिफिकेशन है वो नहीं है, ये याद रखिएगा। यहाँ पर सबकी सैलरी सेम है, ये अनलोडिंग और लोडिंग वाले केस में है। अगर हम बात करें आगे, वो लोग जो सफाई कर्मचारी हैं, है ना, लेकिन वो प्रोहिबिट करते हैं किसको, the employment of manual scavenger and construction of dry latrine prohibition act, employment of sweeping, यानी कि जो साफ सफाई का कार्य करते हैं लेकिन मैनुअल स्केवेंजिंग नहीं करते हैं, इसको प्रोहिबिट करना है, ये तो एक अलग बात है। लेकिन ये याद रखना है कि इन लोगों का जो डीए है या वीडीए है वो भी इंक्रीज हो गया है, क्योंकि इसमें भी स्किल्ड और हाईली स्किल्ड जैसा कोई काम नहीं है, तो यहाँ पर भी सभी की जो सैलरी है लगभग सेम, सभी की सैलरी सेम है। ए टाइप की सिटी में देखें तो दो सौ पचपन रुपए वीडीए आया है, बी टाइप की सिटी में जो इंक्रीज हुआ है दो सौ चौदह और सी टाइप की सिटी में एक सौ बहत्तर रुपए। ठीक है जी, तो इनका जो है अगर हम जो डेली का वो देखते हैं कितना वेज बनता है, तो ए टाइप सिटी में ए टाइप सिटी में देखें तो सात सौ अठहत्तर रुपए, बी में छह सौ इक्यावन, पांच सौ बाईस जो है सी टाइप में। अभी जैसा कि मैंने बताया जो बेसिक वेज है उसमें ये वीडी ऐड कर दिया नया वाला तो सात सौ अठहत्तर रुपए हो गया। बी टाइप के लिए चार सौ सैंतीस, इसमें ये वीडीए दो सौ चौदह रुपए ऐड किया तो छह सौ इक्यावन रुपए हो गया। सी टाइप में तीन सौ पचास रुपए जो है बेसिक में एक सौ बहत्तर रुपए वीडीए ऐड किया तो पांच सौ बाईस हो गया। ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है जी, तो अब आपको ये पता चल गया कि भाई आपकी सैलरी जो है कितनी इंक्रीज हुई है। जो लोग इस वीडियो को देख रहे हैं अब उन्हें ये पता चल गया कि हमारा जो पर डे का जो वेज है वो कितना है। उम्मीद करता हूं आपको जिस तरह से मैं समझा रहा हूं वो आपको समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो आप जो है इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, तो आपको मैं जवाब जरूर दूंगा। चलिए आगे देखें, watches and ward without arms.
है ना। Rates of VDA for employee employed in watch and ward, watch and ward without arms, यानी कि जो सिक्योरिटी गार्ड है ना, watch and ward without arms, जो जिनके पास हथियार नहीं है लेकिन सिक्योरिटी का काम कर रहे हैं उस टाइप से, तो उनका जो है उनकी सैलरी में कितना इंक्रीज हुआ है इसको भी देख लेते हैं। ए टाइप में तीन सौ ग्यारह रुपए और बी टाइप में दो सौ तिरासी, सी टाइप में दो सौ चालीस, watch and ward without arm. तो अगर मैं इनकी सैलरी देखता हूं तो ए टाइप में नौ सौ अड़तालीस रुपए ये इंक्रीज हो गया है, है ना। बेसिक में हमने वीडी ऐड कर दिया तीन सौ ग्यारह, नौ सौ अड़तालीस रुपए। बी में पाँच सौ उनासी में दो सौ तिरासी ऐड किया तो आठ सौ बासठ। सी में नौ चार सौ चौरानवे में ये वीडी ऐड हुआ दो सौ चालीस तो सात सौ चौंतीस रुपए। ये जो है इनका, इनकी जो है सैलरी हो जाता या वेज हो जाता है पर डे का, ये पर डे का वेज आ जाता है, ठीक है जी। अगर हम विद आर्म की बात करें, अगर हम विद आर्म की बात करें, यहाँ पर देख सकते हैं watch and ward with arms, तो ए टाइप में जो है तीन सौ पैंतीस रुपए, बी में तीन सौ ग्यारह, सी में तीन सौ, दो सौ तिरासी। तो अगर ए टाइप में देखें तो पर डे का जो वेज हो जाता है एक हजार अट्ठाईस, बी में नौ सौ अड़तालीस, सी में आठ सौ बासठ रुपए। वॉच एंड वॉर्ड जो विद आर्म होगा उनकी जो है पर डे की जो सैलरी होगी वो इस तरह से क्लासिफाइड है। इसके बाद बात करें तो आगे स्टोन माइंस, ये जो है अलग कैटेगरी में रखा गया है स्टोन माइंस। स्टोन माइंस में क्या है कि भाई ये आपको ध्यान से देखना है, excavation and removal of overburden with 50 metre lead 1.5 metre lift, यानी कि सॉफ्ट सॉइल का जो एक्सकेवेशन कर रहे हैं वो एक सौ पिछहत्तर रुपए, और सॉफ्ट सॉइल विद रॉक तो उनका जो है दो सौ उनसठ रुपए, और जो कंप्लीटली रॉक का एक्सकेवेशन कर रहे हैं उनका तीन सौ तिरालीस रुपए। यानी कि जो सॉफ्ट सॉइल और रॉक का एक्सकेवेशन कर रहे हैं उनको खोद रहे हैं तो उनका एक सौ उनका दो सौ उनसठ, और सिर्फ सॉफ्ट की बात करें तो एक सौ पिछहत्तर, और जो सिर्फ और सिर्फ पत्थर तोड़ रहे हैं वो तीन सौ तिरालीस रुपए। इस तरह से आप देख सकते हैं। Removal and stacking of rejecting stone with fifty metre lift, है ना, तो उनका एक सौ चालीस रुपए। ये वीडीए है, ये ध्यान रखिएगा, ये क्या है, वीडीए है। अगर हम बात करें आगे स्टोन ब्रेकिंग और stone crushing for stone size of, stone को ब्रेक करना है, उसको क्रश करना है, तो वन इंच टू 1.5 इंच, एक इंच से 1.5 इंच के बीच में ब्रेक करके क्रश करना है, तो ये हो गए उनके पैसे एक हजार इकतालीस रुपए। अबव 1.5 इंच टू 3 इंच, एक डेढ़ इंच से तीन इंच के बीच में अगर क्रश करना है तो आठ सौ नब्बे रुपए का वीडीए, वीडीए इंक्रीज हुआ है। और अबव थ्री इंच करना है और टू फाइव इंच तो पांच सौ तेईस रुपए। पांच इंच से ज्यादा पत्थर तोड़ने हैं तो चार सौ तैंतीस रुपए, यानी कि पत्थरों का साइज जो है पांच इंच से अगर ज्यादा रहना चाहिए तो चार सौ तैंतीस रुपए उस वर्कर को मिलेगा जो पत्थर तोड़ के उसका साइज पांच सौ, पांच इंच से ज्यादा रखेगा, ठीक है। ये उस तरह से क्लासिफिकेशन है। अब अगर इनकी सैलरी या इनके डेली वेज की बात करें तो वो भी हम देख सकते हैं।
सॉफ्ट सॉइल में अगर बात करें तो तीन सौ इक्यावन रुपए इनका बेसिक वेज है, ये वीडीए ऐड हो जाता है तो पांच सौ छब्बीस रुपए। सॉफ्ट सॉइल विद रॉक, तो जिन जो सॉफ्ट सॉइल विद रॉक में पांच सौ इकतीस रुपए इनका बेसिक प्लस दो सौ उनसठ रुपए इनका वीडीए, तो सात सौ नब्बे रुपए हो जाता है। सात सौ तीन रुपए इनका बेसिक पहले जो और तीन सौ तिरालीस रुपए वीडीए, तो डेली वेज ये हो जाती है, ये डेली वेज हो गए इनके, है ना। अगर हम removal and stacking of rejecting stones with fifty metre lead, तो दो सौ तिरासी रुपए इनका जो है पहले का जो वेज है और एक सौ चालीस रुपए वीडीए, तो चार सौ तेईस रुपए पर डे का वेज हो जाता है। इसके बाद बात करें स्टोन ब्रेकिंग और स्टोन क्रशिंग की, जैसा कि अभी हमने देखा था एक इंच से डेढ़ इंच की मोटाई का पत्थर तोड़ना है, क्रश करना है, तो दो हजार एक सौ सत्तर रुपए इनका बेसिक है, वीडीए हो जाता है एक हजार इकतालीस, तो इनके पर डे का जो है तीन हजार दो सौ बारह रुपए, मतलब इनकी सैलरी तीन हजार दो सौ बारह रुपए पर डे की है। डेढ़ इंच से तीन इंच, डेढ़ इंच से तीन इंच के बीच का जो पत्थर तोड़ रहा है उसका बेसिक वे वेज अठारह सौ सत्तावन रुपए, वीडीए आठ सौ नब्बे, तो दो हजार सात सौ सैंतालीस रुपए इनकी सैलरी हो जाती है पर डे की। ठीक है जी। अबव तीन इंच टू फाइव इंच, तो ये हो जाता है एक हजार अट्ठासी रुपए बेसिक वेज है, पांच सौ पच्चीस रुपए वीडीए ऐड होता है, तो एक हजार छह सौ तेरह रुपए इनका जो है बेसिक वेज हो जाता है डेली का। अबव फाइव इंच आठ सौ तिरानवे रुपए बेसिक, ये डीए वीडीए ऐड हो जाता है, तो तेरह सौ छब्बीस रुपए इनका जो है डेली वेज हो जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में यही था, यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है या चीफ लेबर कमिश्नर ऑफिस से जो है एक ऑर्डर आया एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस को, और उसके तहत जितने भी वर्कर्स हैं जो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर एम्प्लॉय हैं उन सभी का जो वीडीए है वो इंक्रीज हो गया है। और इंक्रीज होकर के मैंने आपको इस पूरी वीडियो में सारे डिटेल से बताया है कि किसकी सैलरी कितनी हो गई है। अब जो भी एम्प्लॉय जिस भी फील्ड में काम कर रहा है, जिस भी जिस भी सेक्टर में एम्प्लॉय है या जॉब कर रहा है, तो वो अपना जो है इस तरह से अपना डेली का वेज देख सकता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि उन सभी को भी ये पता चल सके कि भाई मेरा वेज क्या है, मेरा डेली का वेज क्या है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनको अपनी सैलरी को के बारे में ही नहीं पता होता और सीधा बस ये पता है कि भाई मुझे इतने पैसे मिलने हैं इस महीने, है ना, या मेरा डेली का वेज ये है। बट ये डीए कैसे ऐड होता है, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको नहीं पता होता। तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा ताकि उनको ये पता चल सके कि भाई आपका जो डेली का वेज है अब कितना हो गया है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, और बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ ताकि हम जो है नेक्स्ट वीडियो में फिर से मिलेंगे ऐसी ही एक इंफॉर्मेशन के साथ। तो चलिए तब तक के लिए good bye, tata, take care, जय हिंद।